Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम एक Thai horror film the promise के बारे में बात करेंगे, जो कि साल 2017 में रिलीज हुई थी। ये कहानी है दो बेस्ट फ्रेंड्स की, जो एक साथ आत्महत्या करने का डिसाइड कर लेते हैं, लेकिन जब एक फ्रेंड दूसरी को बिट्रे करती है तो क्या होता है, यही हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो मूवी की शुरुआत कुछ वीडियोस और फोटोज़ के साथ होती है, जो कि दो लड़कियों की थी, जिनका नाम इप और बोम था। अब इन क्लिप से हम जान पाते हैं कि दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और ज़्यादा से ज़्यादा समय एक दूसरे के साथ ही रहते हैं। ये दोनों सच में एक साथ पले बड़े थे, साथ में स्कूल भी जाते थे, पर अपने पापा की वजह से दोनों और ज़्यादा अच्छे दोस्त थे, क्योंकि इनके पापा भी बिजनेस पार्टनर्स थे, जिनको एक प्रोजेक्ट मिला था जिसमें उन्हें बैंकॉक में एक बिल्डिंग बनानी थी और वो बिल्डिंग बस कुछ ही महीनों में बनने वाली थी। अब हम इब और बोम को उसी बिल्डिंग के लास्ट फ्लोर पर देख पाते हैं, जो कि वहां खड़े होकर बात कर रहे। इन लोगों की बातों से हम जान पाते हैं कि ये बिल्डिंग खत्म होने के बाद ये दोनों यहीं पर एक रूम लेकर रहने वाली है, जिसकी परमिशन भी इन्हें इनके पेरेंट्स से मिल गई थी। और अगर ये दोनों साथ में रहेंगे तो ये दोनों हमेशा के लिए बेस्ट फ्रेंड्स रहेंगे। इस बात को सोचकर ये दोनों काफ़ी ज़्यादा खुश थे, इसीलिए यहाँ पर एक वॉल पर दोनों अपने हैंडप्रिंट्स बना देते हैं। ये दोनों वापस से खुशी-खुशी नीचे जाती हैं, जहाँ पर इनके पापा बहुत ज़्यादा परेशान थे, क्योंकि जो बैंक इन्हें ये कंपनी बनाने के लिए पैसे दे रहे थे वो स्टॉक मार्केट और बाकी सभी क्राइसिस की वजह से बंद हो जाती है। और अब क्राइसिस की वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग आत्महत्या कर लेते हैं ताकि उनको कर्जा ना चुकाना पड़े। अब इन लोगों ने भी अपना पूरा का पूरा इसी प्रोजेक्ट में लगा रखा था, जिस वजह से ये नौबत आ जाती है कि इन लोगों को अपना घर तक बेचना पड़ता है और इनके सारे सपने ऐसे कि ऐसे ही रह जाते हैं। अब बोम और इब की फैमिली अलग-अलग जगह पर छोटे-छोटे अपार्टमेंट्स में शिफ्ट हो जाते हैं। साथ ही इब के घर वाले तो उसके स्कूल फीस तक पे नहीं कर पाते, इसीलिए वो स्कूल आना बंद कर देती है। जिसके कुछ समय बाद हम देखते हैं कि इब और बोम दोनों ही वापस से उसी बिल्डिंग में मिलते हैं, जहां इब के फेस पर एक छोटे से चोट का निशान नजर आता है। उसके बारे में बोम के पूछने पर इब बताती है कि उसके पापा एक्सेसिव ड्रिंक करने लग गए थे और इसी वजह से वो गुस्से में इनके ऊपर हाथ तक उठा देते हैं। इस बात को सुनने के बाद बोम को काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है और इसकी समझ नहीं आता कि उसे क्या करना चाहिए। तब इब उसे ये भी बताती है कि शायद वो यहाँ से अब शिफ्ट हो जाएंगी और शायद फिर वापस कभी भी ना आ पाए। अब ये सब बोम के लिए बहुत ज़्यादा दुख से भरा हुआ था, क्योंकि जहाँ वो इब के साथ लाइफ टाइम बेस्ट फ्रेंड्स बनकर रहने के बारे में सोचती थी, वही अब इब यहाँ से जाने वाली थी। इसी वजह से ये रोने लगती है और ये दोनों साथ में बातें करने लगती हैं। अब इब के यहाँ से जाने के बाद इन लोगों की बातें बंद ना हो, इसी वजह से बोम कुछ सोचती है और अब वो यहाँ से चली जाती है, जहाँ बाहर जाकर इसको इसके फीस के लिए जो पैसे मिले थे उससे वो दो पेजर खरीद लेती है, ताकि ये एक पेजर इब को दे सके और एक खुद रख सके, जिससे कभी इनके बीच बात बंद ना हो। आगे जब तक इब यहाँ से नहीं जाती तब तक ये दोनों पेजर के जरिए ही भी बातें करना शुरू कर देते हैं। और अब बोम के फिफ्टींथ बर्थडे वाले दिन ठीक 12 बजे इब बोम को बर्थडे विश करती है और अब बोम की नज़र इसके पापा पर जाती है जो कि अकेले बैठे थे। उसी वजह से वो भी उनके पास चली जाती है, जिनके बात करने के बाद उसे पता चलता है कि उसके पापा को वापस से एक बड़ी डील मिलने वाली थी। ये जानकर बोम थोड़ा खुश होती है। अगले दिन हम देखते हैं कि बोम की मॉम को पता चलता है कि बोम ने अपनी फीस सबमिट नहीं की, जबकि वो इस बारे में उससे पूछती है तो बोम उन्हें बता देती है वो पैसे उसने खर्च कर दिए। तब उसकी माँ उसके बैग की तलाशी लेती है और उन्हें वो पेजर मिल जाता है। तब वो बोम पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होने लगती है और इसी गुस्से में मारने भी लगती है। तब बोम भी गुस्से में और परेशान होकर वहाँ से बाहर निकल जाती है। और अब हम देखते हैं कि बाहर उसको इब का मैसेज आता है, जिससे उसे पता चलता है कि उसके पापा ने वापस से उसको मारा है। बोम इब से बात कर रही थी, तभी उसकी नज़र इसके पापा पर पड़ती है, जिनकी आज मीटिंग थी और वो जल्दी जल्दी वहाँ से जा रहे थे। तब बोम भी उनका पीछा करती है, जहाँ वो देखती है कि रेस्टोरेंट में वो अकेले ही बैठे हैं और किसी से बात करने का नाटक कर रहे थे। मतलब था कि वो भी अपने मेंटल कंडीशन खो रहे थे। उनकी मेंटल कंडीशन भी ठीक नहीं थी, वो भी सब बस इमेजिन कर रहे थे। अब ये देखकर बोम से रहा नहीं जाता और वो रोने लगती है और अब वो इब को कॉल करके रात में कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग पर मिलने को कहती है और साथ ही अपना गन भी लाने के लिए कह देती है। इब को भी अब जीने की कोई शौक नहीं था, इसी वजह से वो भी बोम की बात मान लेती है और गन लेकर रात को बोम के पास पहुंचती है, जहां ये दोनों अपनी जिंदगियों से परेशान होकर मरने का डिसाइड करते हैं। और इब कहती है कि पहले मैं खुद को शूट करूंगी, उसके बाद तुम खुद को कर लेना। तब बोम इस चीज़ के लिए प्रॉमिस करती है और अब इब के मरने से पहले इब इसे वापस से बर्थडे विश करती है और फिर इब डरते हुए खुद को शूट कर लेती है और वही मर जाती है। ये देखकर बोम काफ़ी ज़्यादा डर गई। तभी वो भी गन उठाकर खुद को शूट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाती और रोते हुए वहाँ से भाग जाती है। और अब यहाँ से सीन शिफ्ट होकर 20 साल आगे आता है, जहाँ अब हम जान पाते हैं कि बोम एक सक्सेसफुल रियल एस्टेट एंटरप्रेन्योर बन गई थी, जो कि खुद भी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स का प्रोजेक्ट करती थी। इसी वजह से अब वो वापस से उसी बिल्डिंग में आती है जहाँ पर उसके पापा को प्रोजेक्ट मिला था। इसके साथ उसकी बेटी बेल भी थी। साथ ही वो अपने साथ बैंक वालों को भी लेकर आई थी ताकि वो इस बिल्डिंग का प्रोजेक्ट ले सके। लेकिन वो बैंक वाले इसे लोन नहीं देना चाहते थे क्योंकि बोम ने अपने पहले का लोन भी नहीं चुकाया था। तब बैंक वाले इसे मना कर देते हैं कि तुम्हें हम लोन नहीं देंगे और अगर तुमने जल्दी अपने पैसे नहीं भरे तो तुम्हारा घर भी नीलाम कर दिया जाएगा। जवाब में बोम कहती है, ठीक है, पर मेरे घर और पूरे प्रॉपर्टी को बेचकर भी तुम्हें तुम्हारा लोन अमाउंट के पूरे पैसे नहीं मिलेंगे। इसी वजह से मुझे और लोन दे दो ताकि जब मैं इस बिल्डिंग को पूरा करके सेल करूं तो इससे हुए प्रॉफिट से तुम्हारा पूरा पैसा चुका सकूं। अब क्योंकि अभी वाले डिसीजन में बैंक का ही घाटा था, इसी वजह से बैंक वाले खुद ही बोम की बात मान जाते हैं और उसके लिए लोन अप्रूव कर देते हैं।
इसी बीच हम बेल को देखते हैं जो कि अभी उसी फ्लोर पर घूम रही थी जहां पर इब ने आत्महत्या की थी। तब वो उस मार्क को देखती है जो कि आज भी उसी दीवार पर बना हुआ था, जिसे देखकर वो शॉक होती है और खुद भी एक मार्कर निकालकर उस पर कुछ ड्रॉ कर देती है। तभी अपने आप पीछे का एक डोर ओपन होता है, जिसे देखकर बेल अंदर जाती है जहां पर अंधेरा था। इसी वजह से वो अपना फ़ोन निकालकर कैमरा चालू करती है और तब वो नोटिस करती है कि उसका फ़ोन का कैमरा किसी के फेस को अंधेरे में डिटेक्ट कर रहा है और ये उसे वियर्ड लगता है। तभी उसकी नज़र पास में पड़े एक पेजर पर पड़ती है जो कि एक टाइम पर इब के पास था, लेकिन बेल को इस बारे में कुछ नहीं पता था। तो इसी वजह से वो पेजर को उठा लेती है जिसपे कुछ फोटोज थी जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्लर हो गई थी। इसी वजह से तब बेल उसको उठाकर अपने पास रख लेती है और अब बोम के साथ यहाँ से घर पहुँच जाती है। अब रात में बेल अपनी दोस्त के साथ वीडियो कॉल पर बात कर रही होती है, उसे सब बताती है और साथ ही वो पेजर भी दिखाती है। और इसके बाद जब वो सेल डालकर उसे चालू करती है तो उसमें उसको वो सारे मैसेजेस मिलते हैं जो कि बोम और इब ने एक दूसरे को किए थे। वो सब पढ़कर वो अपने दोस्त को भी सुनाती है। पर जब बेल वाले मैसेज को पढ़ती है तो उसको काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है और अब इसी वजह से वो डिसाइड करती है कि वो उस पेजर को फेंक देंगी और ऐसा ही होता है। अब आधी रात में अचानक से बोम को घर में से कुछ आवाज़ आने लगती है और उसकी नींद खुल जाती है। इसी वजह से वो घर में इधर उधर देखने लगती है पर उसको कोई नहीं मिलता। लेकिन जब ये किचन में जाती है तभी अचानक से ड्रॉर में से एक चाकू उसके तरफ आता है। ये देखकर उसे लगता है जैसे घर में कोई इंट्रूडर आ गया हो और उसने घर में इन्हें मारने के लिए ट्रैप्स लगा रखा हो। इसी वजह से वो गन निकालती है और जल्दी से बेल के पास जाकर उसे पुलिस को कॉल करने के लिए कहती है। अब पुलिस आकर यहाँ पर चेक करती है तो वैसे तो उन्हें यहाँ पर कुछ नहीं मिलता, लेकिन हाँ, रूम के अंदर उन्हें एक दरवाजे पर वैसा ही साइन मिलता है जैसे साइन बोम और इब ने कंस्ट्रक्शन वाले बिल्डिंग पर बनाया था। ये देखकर तो मानो बोम की सिट्टी बिट्टी गुल हो जाती है और उसे समझ नहीं आ रहा होता कि उसे क्या करना चाहिए। तब वो तुरंत ही बेल को अपने साथ डॉक्टर के पास लेकर जाती है और यहाँ अब हमें पता चलता है कि बचपन में बेल को नींद में चलने की बीमारी थी और इसी वजह से पहले उसका इलाज चल रहा था। तब यहाँ डॉक्टर बेल को कुछ दवाइयाँ देते हैं और बोम से नेक्स्ट टाइम पूरे इंसिडेंट की वीडियो रिकॉर्ड करने को कहते हैं ताकि वो सब कुछ बहुत अच्छे से एनालाइज कर पाए। अब बोम वापस से इब के यहाँ जाती है क्योंकि कहीं ना कहीं उस बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन का काम पहले इब और बोम के फादर के हाथ में था, जिसकी वजह से इब की फैमिली से भी परमिशन लेना ज़रूरी था। तो बोम वहाँ जाकर उन्हें सब बताती है। तब इब की मॉम बोम को एक पैकेट देती है जो मरने से पहले इब उसको देना चाहती थी। साथ ही यहाँ पर बोम को परमिशन भी मिल जाती है। अपने घर वापस आकर जब बोम ने उस पैकेट को खोला तो उसमें एक टी शर्ट था जिस पर हैप्पी बर्थडे लिखा था और ये देखकर बोम बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गई थी और उसको इब की याद वापस आने लगती है। इसीलिए वो इब और अपने सामान को वापस से चेक करती है। तभी उसकी नज़र सीसीटीवी पर पड़ती है जिसमें उसे लगता है कि बेल के कमरे में उसके साथ कोई है, पर जब वो वहाँ जाकर चेक करती है तो वहाँ पर उसे कोई नजर नहीं आता। साथ ही बेल खुद भी यहाँ पर नहीं थी, इसी वजह से वो पूरे घर में ढूँढने लगती है, जहाँ बेल वापस से स्लीप वॉकिंग कर रही थी। ये देखकर बोम तुरंत एक वीडियो बनाने लगती है और बेल एक जूस के ग्लास को भी लेकर आई थी, जिसने उसे टेबल पर रख दिया। पर बेल को वापस रूम में भेजने के बाद जब बोम की नज़र उस ग्लास पर पड़ती है तो वो खाली होती है, इसीलिए वो उसे देखकर खुद भी डर जाती है। अब रात में हुई इंसिडेंट्स की वजह से बोम कहीं ना कहीं समझ गई थी कि इन सब में इप का हाथ है, इसीलिए वो बेल से बात करती है, जिसको जब उसकी रात वाली स्लीप वॉकिंग के बारे में पता चलता है तो वो थोड़ी उदास हो जाती है, क्योंकि उसके हिसाब से ये बिल्कुल अच्छा नहीं था। और तब हमें ये भी पता चलता है जल्दी ही उसका बर्थडे आने वाला था और तब ये पूरी पंद्रह साल की हो जाएँगी। बेल अपनी पार्टी को कैंसिल करना चाहती थी, पर बोम उसे समझाती है और यहाँ से अपने काम पर चली जाती है। लेकिन ये वापस से उसी बिल्डिंग में आई थी जिसका उसे कंस्ट्रक्शन करना था, लेकिन यहाँ से अपने साथ एक एप्पल भी लेकर आई थी ताकि ये इप के बारे में श्योर हो सके। इसीलिए ये सेम फ्लोर पर जाती है और वहाँ एप्पल रखकर इप से सॉरी बोलने लगती है। तभी यहाँ जोर से हवा आ गई थी, जिस वजह से वो एप्पल पलट जाता है। ये देखकर बोम उसे उठाती है तो वो पूरा सड़ चुका था। ये देखकर बोम और ज्यादा डर गई थी। तब वो भागते हुए नीचे जाती है, जहाँ एक बच्चा उसको देखकर भागने लगता है। ये देखकर वो भी उसके पीछे भागती है और उससे पूछती है कि वो उसे देखकर भाग क्यों रहा था। जवाब में वो बच्चा बताता है क्योंकि उसके पीछे वो खड़ी थी। अब वो का क्या मतलब, तब बोम को कुछ समझ नहीं आता और वो उससे और कुछ पूछ पाती। इतने में ही उस लड़के की मॉम वहां आ जाती है और बोम को वहां से जाना पड़ता है। अब जब बोम अपने घर में पहुंचती है तो देखती है कि बेल आत्महत्या करने की कोशिश कर रही थी, पर वजन ज्यादा होने की वजह से पर्दे का स्टैंड टूट गया था। बोम कुछ समझ पाती तभी उसे पास में ही इप का पेजर दिखता है, जिसे देखकर वो सब समझ जाती है और तब ये इप से रिलेटेड सभी सामान को जला देती है। और रात में बेल के पास सब पूछने पर पहली बार बोम किसी को इप और उसके आत्मा इंसिडेंट के बारे में बताती है और इस बात को जानकर पहले तो बेल काफ़ी ज़्यादा शौक थी और अब जाकर उसे समझ में आता है कि क्योंकि बोम ने इप के साथ आत्महत्या नहीं की थी, उसी वजह से इप बहुत ज़्यादा गुस्से में थी। और क्योंकि बेल कुछ समय में पंद्रह साल की होने वाली थी, इसीलिए इप को उसको अपने साथ लेकर जाना था। तब बोम बेल को शांत करवाती है और उसको रिलैक्स करने को कहती है, पर बेल रो रही थी। तब बोम किसी तरह से उसको शांत करवाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि बेल और बोम दोनों ही अंदर है, जहां पर आज के इंसिडेंट के बारे में सोचती हुई बेल बोम से कहती है कि तुम कभी भी आत्महत्या करने के बारे में मत सोचना। इस पर बोम इस चीज़ के लिए प्रॉमिस करती है और आगे हम देखते हैं कि रात में बेल को काफ़ी डर लगता है और वो शावर के नीचे जाकर बैठ जाती है ताकि उसको नींद ना आए और ये वापस से स्लीप वॉकिंग ना करे।
इस बारे में जब बोम को पता चलता है तो वो तुरंत ही बेल के पास जाती है और उसको बाहर लेकर आती है, पर इतने देर पानी के नीचे स्ट्रेस में बैठने के कारण बेल बेहोश हो गई थी। ये देख उसको तुरंत ही हॉस्पिटल में भर्ती करवाया जाता है, जहां पर जाने के बाद एक नर्स बेल का ध्यान रख रही थी और अब बोम सीधा पहुंचती है उसी बच्चे के पास जो सुबह उसको देखकर भाग रहा था। तब बोम उससे बात करते हुए उससे भागने का कारण पूछती है तो वो लड़का बताता है कि एक लड़की उसका पीछा कर रही थी और वो इन सब चीज़ों को बहुत पहले से देख सकता है, पर कोई उसका विश्वास नहीं करता। अब इस बात को सुनकर बोम उसकी माँ से बात करते हुए उससे पूछती है कि क्या आपका बच्चा मेरे उस स्पिरिट से कांटेक्ट करने में मेरी मदद कर सकता है। अब लड़की की माँ बहुत ज़्यादा डर जाती है, इसीलिए वो मना कर देती है। पर क्योंकि उसकी मम्मी और साथ ही लड़के के फैमिली के काफ़ी सारे लोग उसी बिल्डिंग में काम कर रहे थे तो बोम उन्हें निकालने को कहती है। ये सुनकर लड़के की मॉम को ना चाहते हुए भी बोम के साथ अपने लड़के को भेजना पड़ता है। तब बोम उस लड़के के साथ उसी फ्लोर पर जाती है और इब से बात करने लगती है। अब इब उसे परछाई के रूप में दिखती है, जहां पर उससे बात करते हुए बोम को पता चलता है कि इब बेल को लेकर जाना चाहती है। तब बोम उससे कहती है कि बेल की इसमें कोई गलती नहीं थी। उस बात की वजह से इब को गुस्सा आ गया था, इसीलिए वो उस बच्चे को बोम के सामने हर्ट करने लगती है जिसको बोम अपने साथ लेकर आई थी। ये देखकर वो बच्चा वहां से भाग जाता है और तब बोम डिसाइड करती है कि वो इब की फैमिली से पहले माफ़ी मांगेगी और ऐसे ही होता है। जब बोम इब की फैमिली से मिलती है ताकि वो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवा सके, तब वो उनको सब बता देती है और उनके पैरों पर गिरकर माफ़ी मांगने लगती है। साथ ही वो उनसे कहती है कि कल बेल पंद्रह साल की पूरी हो जाएंगी और इब उसको अपने साथ लेकर जाना चाहती है, तो प्लीज़ आप मेरी मदद करें। पहले तो सब इस बात को सुनकर कि बोम और इब साथ में आत्महत्या करने वाले थे, बोम के ऊपर बहुत गुस्सा होते हैं क्योंकि उसने वो बात पूरे बीस साल बाद बताई थी। पर बाद में वो बोम की बातें ठीक से सुनते हैं, लेकिन अभी इन्हें इब की स्पिरिट के बारे में भरोसा नहीं हो रहा था, इसीलिए वो यहाँ से चले जाते हैं। अब शाम का समय बोम जब हॉस्पिटल के पास जाती है तो उसे नर्स के कॉल से पता चलता है कि बेल हॉस्पिटल से भाग गई है, जिस वजह से बोम काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी। पर तभी उसको बेल का कॉल आता है जो कि उसी जगह का हुलिया बताती है जहां पर अभी वो थी। सारी चीज़ें सुनकर बोम समझ गई थी कि बेल कहाँ है और वो जगह और कोई नहीं बल्कि बोम का पुराना घर था, जहां तुरंत बोम पहुंचकर बेल से बात करती है और देखती है कि बेल ने बिल्कुल बोम के जैसे कपड़े पहने थे जैसे वो अपने हाई स्कूल के टाइम पर पहनती थी। और अब बोम समझ जाती है इन सब में भी इब का ही हाथ था, इसीलिए वो बेल को अपने साथ घर लेकर चली जाती है। वो उसके हाथ पैर बांध देती है ताकि बेल चाहकर भी स्लीप वॉक ना कर पाए। यहाँ पर बेल के पास भी बोम थी। तब बेल उससे उसका हाथ खोलने के लिए वॉशरूम का बहाना बनाती है, लेकिन उसके अंदर अभी इब थी जो कि जैसे ही हाथ खुलते हैं वो दूसरा हाथ भी खोलने का ट्राई करती है, लेकिन वो वैसा नहीं कर पाती। तब बोम उसको शांत करवाने की कोशिश करने लगती है। ये देखकर बेल उस पर हाथ उठा देती है और बोम की नाक से खून निकलने लगता है। पर बोम किसी तरह से बेल को बांध देती है, लेकिन अभी भी बेल शांत नहीं हुई थी।
वो अभी भी कुछ ना कुछ बड़बड़ा रही थी, पर रात में वो सो जाती है। तब बोम डिसाइड करती है कि वो अपना प्रॉमिस पूरा करेंगी और अपनी जान ले लेंगी। इसीलिए वो एक आत्महत्या नोट लिखती है और उसके बाद वो अपना गन लेकर कार में चली जाती है, जहां वो खुद को शूट करने की बहुत कोशिश करती है, पर वो अपने आप को नहीं मार पाती और ऐसे इब की वजह से हो रहा था क्योंकि वो अब बेल को ही लेकर जाना चाहती थी। तब बोम को गुस्सा आता है और वो इब के घर जाती है, जहां वो उसकी माँ को गन पॉइंट पर लेकर उससे कहती है कि अगर वो बेल को मारेंगी तो वो इब की मॉम को मार देंगी। इस बात से इब की मॉम को कुछ समझ नहीं आता, पर बोम उसकी मॉम को कुछ नहीं करती और उसके बाद वो इब की एशेस को एक दीवार की तरफ फेंकती है, जहां पर उसके जैसा एक फिगर बन जाता है, जिसे देखकर इब की फैमिली को भी यकीन हो जाता है कि इब वापस आ गई है और वो बोम और उसकी बेटी को परेशान कर रही है। इसीलिए तब बोम को इब की मॉम शांत करवाने लगती है और अब यहाँ से बोम चली जाती है, जहाँ अगली सुबह हम देखते हैं कि बेल ने बोम का आत्महत्या नोट पढ़ लिया था और वो अपनी मॉम को नहीं खोना चाहती थी। इसीलिए वो डिसाइड करती है कि अब वो खुद ही इब के साथ चले जाएंगी। वो बोम के ब्रेकफास्ट में बेहोशी की दवा मिला देती है, जिस वजह से बोम बेहोश हो गई थी। तब बेल इब से अपने आप को लेकर जाने को कहती है और अब सीन कट होकर रात में जाता है, जहां पर जब बोम की आंख खुलती है तो पूरे घर में उसको बेल और इब के हाथ के निशान मिलते हैं, बिल्कुल जैसे वैसे बोम और इब ने बनाया था। तब बोम बेल को ढूंढने की कोशिश करती है, पर बेल उसको कहीं नहीं मिलती। ये देखकर बोम तुरंत ही कार से उसी बिल्डिंग के पास पहुंचती है, जहां नीचे पहुंचने पर उसको बेल का वीडियो कॉल आता है, जहां पर वो उसी बिल्डिंग में थी और उसके पास बोम की गन थी। तब बोम चिल्ला चिल्ला कर बेल को ऐसे करने से मना करती है, पर बेल अपने होश में नहीं थी। ये देखकर बोम भागती हुई ऊपर पहुंचती है, जहां पर उसे कोई चादर ओढ़कर खड़ा हुआ नजर आता है। बोम को लगता है कि शायद वो बेल है, तब वो उसके पास जाती है, लेकिन तभी उसे बेल का वीडियो कॉल आता है और उससे पता चलता है कि बेल उसके पीछे से वीडियो कॉल कर रही थी। ये देखकर बोम समझ जाती है कि चादर ओढ़कर कोई और नहीं बल्कि इब खड़ी थी। तभी बेल चिल्लाकर बोलती है कि आज वो मरने वाली है। ये देखकर बोम भागती हुई उससे गन छीन लेती है, पर तभी वो चादर उड़कर बोम के ऊपर गिरती है, जिससे वो गन उसके हाथ से छूट जाता है। बेल उस गन को लेकर वहां से गायब हो जाती है। तब बोम को वापस वीडियो कॉल आता है और वो देखती है कि अब बेल गन लोड करने वाली है। तब यहाँ पर इब बेल से गन लोड करवाती है और जिसमें उसने पांच ही बुलेट्स लोड करवाए थे, क्योंकि लास्ट टाइम बोम और इब के पास भी पांच ही बुलेट्स थे और वो बेल को उसी तरह अपने साथ लेकर जाना चाहती थी जैसे सब बोम के साथ इब के मरने के बाद होने वाला था। तब इब एक ब्लैंक शॉट फायर करती है, जिसका मतलब था कि उसने अपने हिस्से की गोली फायर कर दी थी। पर तब बोम को लगता है कि शायद बेल ने खुद को शूट कर लिया, पर जब उसे सच्चाई का पता चलता है तो वो भागते हुए बेल के पास जाती है, पर वो गन को अपने ऊपर पॉइंट करवा लेती है और अब बेल भी फायर कर देती है। लेकिन इस वाले राउंड में बुलेट नहीं था, पर शॉक की वजह से बोम नीचे गिर गई थी। तब बोम को सब धुंधला धुंधला दिखाई देता है, पर जैसे तैसे वो अपनी आंखें खोलती है तो ऊपर उसे बेल और इब खड़े दिखाई देते हैं और अब बेल इस बार सच में खुद को भी शूट कर लेती है।
ये देखकर बोम रोते हुए उसकी बॉडी के पास जाती है और उसे उठाने की कोशिश करती है, लेकिन सही टाइम पर वह एम्बुलेंस पहुंच जाती है जिसको बोम ने ही नीचे पहुंचकर कॉल किया था। अब बेल की जान बच जाती है, लेकिन उसके ब्रेन में बहुत ज़्यादा डैमेज हुए थे, इसीलिए उसका पूरी लाइफ में पहले जैसे रिकवर होना काफ़ी मुश्किल था। अभी बोम बहुत दुख में थी, साथ ही उसे इब का डर था। वो वापस से उसी बिल्डिंग में जाती है ताकि आत्महत्या कर सके और अब इब कभी भी बेल को परेशान ना करे। बोम अपनी जान देने ही वाली थी, तभी उसे वो स्माइली फेस दिखता है जो बेल ने इब और बोम की हैंड वाली ड्राइंग पर बनाई थी। तभी उसे अपना प्रॉमिस याद आता है जो उसने बेल से किया था, क्योंकि बोम काफ़ी टाइम से आत्महत्या के बारे में सोच रही थी, तो तभी बोम से बेल ने प्रॉमिस लिया था कि कभी बोम आत्महत्या करने के बारे में नहीं सोचेंगी। और यही प्रॉमिस के बारे में याद आते ही बोम रुक जाती है और डिसाइड करती है कि वो बेल को अकेला नहीं छोड़ सकती है। वो इब से वापस से सॉरी बोलती है और इसे प्रॉमिस करती है कि वो उससे मिलेगी, पर इस तरह से मरकर नहीं, पर जब वो अपनी एज और अपनी लाइफ को पूरा करके मरेंगी तब। जिसके बाद बोम वापस से बेल के पास लौट जाती है, पर अब उनके पास पैसे ना होने की वजह से बैंक वालों ने उनका घर जब्त कर लिया था और अब ये दोनों वापस से अपने पुराने घर में ही जाते हैं, जहाँ पर बोम बेल का बहुत ज़्यादा ध्यान रखती है और बेल भी धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ठीक हो रही थी। बोम पहले ही अपना प्रॉमिस नहीं निभा पाई, पर इस बार वो बेल के साथ का अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ती और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म होती है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा।